नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं side stand के बारे में। Side stand का एक ऐसा टॉपिक है जो हमारे साथ हमेशा कुछ नई परेशानी लेकर आता रहता है और side stand की वजह से कई बार हमारी गाड़ी गिर भी जाती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, देखिए side stand का नक्का पूरा टूट चुका है, प्लेट टूट चुकी है और side stand का देखिए नट बोल्ट लगा है बट टूट के ये कंडीशन है। और ऐसे में आप समझ सकते हैं कि गाड़ी गिरने के पूरे चांस हैं। तो इसको हम चेंज करने वाले हैं और कौन सा डालना सबसे बढ़िया रहेगा, ये प्लेट सस्ती, लोकल, ओरिजिनल कौन सी बढ़िया है, क्योंकि इसमें 2-3 मॉडल हैं। तो यहाँ मेरे पास एक प्लेट है, इसके अंदर ये side stand की प्लेट बोलते हैं, ठीक है। तो मैं इसको खोल के दिखाता हूँ। ये आपको 580 रुपये के आसपास पड़ेगी। चाहे तो यही लगाएं, चाहे आपके पास स्टैंडर्ड हो या क्लासिक या इलेक्ट्रा। अभी बात कर लेते हैं ऐसा क्यों। देखिए ये भी ओरिजिनल है और ये भी ओरिजिनल है, ये दोनों ओरिजिनल है, बट इसके अंदर जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती है वो ये नीचे वाली प्लेट में आती है। और आप देख सकते हैं ये प्लेट है डायरेक्ट। तो यहाँ हम बात करेंगे, ये सिंपल एक प्लेट बना रखी है और ये प्लेट यहाँ स्टैंड लगाने पे मुड़ जाती है, बैंड हो जाती है बहुत जल्दी। तो क्लासिक गाड़ी के अंदर बना रखा है, एक्स्ट्रा एक प्लेट लगा रखी है और ये काफ़ी अच्छा बिल्ड क्वालिटी है, काफ़ी मोटी प्लेट है और इसके अंदर मजबूती भी काफ़ी अच्छी है। अगर आपका स्टैंडर्ड है उसमें ये प्लेट मिलेगी और side stand बहुत जल्दी टेढ़ा हो जाता है। आपने देखा होगा कि side stand लगाओ तो गाड़ी एकदम पूरी लेटने लगती है। तो ये प्लेट ना डालें, ये आपको 200-250 रुपये की मिल जाएगी। अब बात कर लेते हैं लोकल। लोकल आपको 200-250 150 रुपये में मिल जाएगी, पर वो भी सेम यही क्वालिटी रहती है। और ये सबसे गलत चीज़ है, आपकी गाड़ी गिरेगी, टंकी ख़राब होगी, स्क्रैच लगेंगे। तो मैं आपको यही रिकमेंडेड करूँगा, ये डालें। अब इसके साथ ये डालेंगे तो इसमें आपको स्टैंड भी दूसरा नया डालना पड़ेगा और नया स्टैंड 350 रुपये के आसपास है और ये आपको सिल्वर में मिलेगा और इसके साथ स्टैंड का स्प्रिंग और कुछ नट बोल्ट भी मिलेंगे। तो मेरी यही राय है कि जब भी आप स्टैंड डालें तो ये पूरा कंप्लीट डालें। और आजकल एक नया आ गया है स्टैंड, जो यहाँ से ये पाइप है बट उसके अंदर ये पूरा एक मेटल का बना रखा है, प्योर बिल्कुल। ये अलग से वेल्डिंग कर रखा है, पर जो नया BS4 जो मॉडल आया है उसमें बिल्कुल कंप्लीट है। और उसके अंदर यहाँ पे देखिए चाल नहीं है। तो इसको लगाते हैं, फिट करते हैं और आगे देखते हैं कि इसको फिट करने का सही तरीका कैसे है।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अब गाड़ी हमारी ज़्यादा लेट भी नहीं रही है और बहुत अच्छे तरीके से लग चुका है। और आप यहीं पर लोकल आइटम लगाते तो आपको थोड़ा सस्ता तो पड़ता, पर वो उससे ज़्यादा पैसा आपको दोबारा खर्च करना पड़ जाता। तो मेक श्योर आपको वीडियो पसंद आया होगा और ओरिजिनल में और डुप्लीकेट में कुछ पता चला होगा कि डुप्लीकेट डाल के क्या घाटा है, ओरिजिनल डालने में क्या फ़ायदा है। तो जल्दी मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।